इसलिए मैं तो जाकती है धारी जन्गर्ना के चर्चा लगतार हम करते रहा है। क्या खिर सर्टिफिक डेटा एक लब्द होनी चाहे जिसके अधार पर हम और बच्चे लोगों का हम अबसर उनको दे सके। आर्थिक रूप से कमजोर सर्णों को 10% आरक्षन बहाल रहेगा सुप्रीम कोट के इस फैसले पर आर्जेडी परवक्ता सक्ति सिंग्यादु ने कहा। बहुत्री में जो अर्चने आती थी वो तो अपदूर हो चुका है और हम तो लगातारी बात को कहते रहा हैं कि जो लोग छूट गया है और वो अबसर उनको आरक्षन का नहीं मिल पा रहा है तब तो बैरियर टूट गया ना जो बैरियर टूट गया तो जो छूटे वोए लोग हैं उन पर भी सरकार ध्यान देगे इसलिए मैं तो जाकती है धारी जनगर्ना के चर्चा लगतार हम करते रहा है कि आखिर साइंटिफिक डेटा एक उपलब्द होनी चाहे जिसके अधार पर हम और बच्चे लोगों का हम अबसर उनको दे सके यह तो हम सुरूस इस ब सुल्व कोट ने सहमति भ्यक्ट की है तो इंद्रा साली की जो बैर्य यर बार बार आती थी नयाई के शीजेए टूट चुकी है तो अब तो और लोग हैं जिनको भीसर मिलेगा हम समाजी की नयाई की भात करते हैं और आर्ठीग नयाई की बात करते हैं हम न किसी छोड़ने की बात करते हैं हम तो सब को अब सदली की बात करते हैं सुप्रिम कोड के फैसला का हम दिरोष्ट नहीं करते हमारे तुष सुरुसी यहीं मांग रही है जो लोग अरक्षन के दैरे में छूट गए थे उन्हें भी अरक्षन मिलना चाहिए इसके लिए हम लोग ने जाती कोस्लाइब पटना